हेलो फ्रेंड्स, चलो आज बात करते हैं फ्रिक्शन फोर्स के बारे में, ठीक है। हमारा नया चैप्टर शुरू होने वाला है, कौन सा? फ्रिक्शन। ओके, तो welcome to our channel, my channel name is Junior IITian। Okay, चलो आज बात करते हैं friction force. Okay, friction, friction मतलब होता क्या है, आप पहले मुझे ये बता। हाँ, फ्रिक्शन मतलब होता है कि कोई भी मोशन को क्या कर दे, रोक दे, ठीक है। आप तो बचपन में यही पढ़े होगे कि कोई भी मोशन हो रहा है, मतलब कोई भी कार मूव कर रहा है, उसको फ्रिक्शन क्या करता है, रोक देता है, वही ना पढ़ा है तो। लेकिन वो गलत है। कैसे? हम इस चैप्टर में इसको प्रूव करेंगे कि गलत है। आपके जो बचपन के टीचर पढ़ाए होंगे स्कूल्स में, क्या कि फ्रिक्शन क्या है, मोशन को क्या कर देता है, ओपोज करता है, मतलब मोशन को रोक देता है, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं होता है। वो तो मोशन को तो वो चाहता है कि दो बॉडी साथ में रहे। आपको बात समझ में आए? नहीं आएगा, पहले आप देखो क्या होता है। चलो, सबसे पहले फ्रिक्शन मतलब क्या होता है, नेसेसरी एविल। नेसेसरी एविल मतलब होता क्या है? हाँ, नेसेसरी एविल मतलब जरूरी भी है लेकिन दुश्मन भी है। कैसे बात करते हैं। Friction is a type of contact force which opposes relative motion, ठीक है। Friction is a type of contact force. Friction ऐसा कॉन्टैक्ट फोर्स है, एक कॉन्टैक्ट फोर्स है, ठीक है, बिना कॉन्टैक्ट किए नहीं रहेगा। तो कॉन्टैक्ट फोर्स है विच ओपोजेज रिलेटिव मोशन को अपोज करता है, ना कि मोशन को। किसको अपोज करता है? रिलेटिव मोशन को, ठीक है। चलो सेकंड पॉइंट है, it ends hundred percent efficiency of any system, मतलब वो हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी किसी सिस्टम को रोक देता है, ठीक है। कोई कार स्टॉप हो जाए उसका हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी में स्टॉप होगा बस। ओके, थर्ड है, it is that component of contact force which is parallel to contact surface. मतलब ये कॉन्टैक्ट फोर्स का वैसा कंपोनेंट है, क्योंकि कॉन्टैक्ट फोर्स तो है ही, तो उसका कंपोनेंट होगा ही ना, तो कॉन्टैक्ट फोर्स का वैसा कंपोनेंट है जो क्या है, पैरेलल किसके चलता है, पैरेलल टू कॉन्टैक्ट सरफेस के पैरेलल रहता है, ठीक है। पता ही होगा, डायग्राम से बताऊं, देखो ये डायग्राम है, ठीक है, लैंड है, इसमें मास एम का ब्लॉक रखा हुआ है। कॉन्टैक्ट फोर्स कौन कौन से होते हैं, दो, कौन कौन से बता, जो हमें पढ़े हैं, दो अभी पढ़े हैं, कौन कौन से, एक फ्रिक्शन और दूसरा नॉर्मल, पढ़ा हूँ ना। नॉर्मल भी कॉन्टैक्ट बिना कॉन्टैक्ट नहीं लगेगा, और फ्रिक्शन, दो कॉन्टैक्ट फोर्स, नॉर्मल एंड फ्रिक्शन। और जो बच्चा कौन सा, टेंशन, टेंशन तो कॉन्टैक्ट फोर्स है ही नहीं, वो तो अलोंग स्ट्रिंग लगता है, ठीक है, उसका बात ही अलग है। दो कॉन्टैक्ट फोर्स है, तो दो कॉन्टैक्ट फोर्स के जो बीच से जाएगा उसी का नाम ये कॉन्टैक्ट फोर्स बोलेंगे। ओके, तो ये क्या है हमारा कॉन्टैक्ट फोर्स, एफ सी जो आपको दिख रहा है, ये एफ सी क्या है, कॉन्टैक्ट फोर्स है, ठीक है। तो दोनों के बीच के नॉर्मल और फ्रिक्शन के बीच के कॉन्टैक्ट फोर्स कौन है, एफ सी। तो एफ सी नॉर्मल से एंगल बना रहा है फाई, ठीक है, फोर्स इधर लग रहा था, तो आपको हमेशा याद रखना फ्रिक्शन जो है हमेशा फोर्स के अपोजिट लगता है, फोर्स के डायरेक्शन के अपोजिट हमेशा फ्रिक्शन लगेगा, ठीक है, इट्स राइट। चलो आ गया, तो कॉन्टैक्ट फोर्स का फॉर्मूला क्या बन जाएगा, अंडर रूट ऑफ, दोनों है साइड डिवाइड, तो under root of X F square friction का स्क्वायर प्लस नॉर्मल का स्क्वायर, जानते हो ना ये वाला कौन सा थ्योरम है, भूल गए, चलो छोड़ो। ये कॉन्टैक्ट फोर्स है, फाई का वैल्यू क्या आ जाएगा, टेन फाई का वैल्यू फ्रिक्शन अपॉन एन, क्योंकि देखो टेन फाई बेस में जो एंगल है तो क्या हो जाएगा, perpendicular upon base F by N, friction upon N. तो ठीक, फाई का वैल्यू क्या आ जाएगा, tan inverse friction upon N. आ रहा है समझ में? अगर आपको एंगल में भी दिक्कत आ रही है, कॉन्टैक्ट सरफेस या एंगल निकालने में दिक्कत आता है, कंपोनेंट निकालने में दिक्कत आता है, लेकिन तो आप हमारे प्रीवियस लेक्चर को पढ़ें, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पहले दूसरे चैप्टर वेक्टर्स पढ़ें, ठीक है, तो आपको सब समझ में आ जाएगा। चलो कंटिन्यू करते हैं। और क्या था, it forms an action reaction pair, मतलब ये एक्शन रिएक्शन पेयर करता है, मतलब action reaction pair, Newton third law याद है ना, एक्शन रिएक्शन पेयर मतलब फ्रिक्शन जो है एक्शन रिएक्शन पेयर करता है, ठीक है। चलो अब क्या है, this force is only valid in rough surface, only rough surface valid है, लेकिन जनरली तो हम आम दुनिया में तो रफ सरफेस ही होते हैं, कोई हंड्रेड परसेंट स्मूथ है ही नहीं पूरी दुनिया में। आप सोचोगे मिरर है, लेकिन मिरर भी हंड्रेड परसेंट स्मूथ नहीं है, समझ में आ रहा है। ग्लास भी हंड्रेड परसेंट स्मूथ नहीं है, उसमें भी कुछ ना कुछ रफ पार्टिकल्स होते हैं, ठीक, इसलिए तो पूरा यूनिवर्स में, यूनिवर्स में नहीं बोल सकते हैं, अपना वर्ल्ड में कोई भी स्मूथ सरफेस नहीं है, अभी तक फाइंड नहीं है, होगा तो बात की बात है, लेकिन अभी तक हमको पता नहीं है, ठीक है। चलो, तो the value of the friction depends on normal force, जो फ्रिक्शन का वैल्यू तो नॉर्मल फोर्स पे डिपेंड करता है। कैसे, हम जब फॉर्मूला पढ़ेंगे फ्रिक्शन का तब आपको पता चल जाएगा, ठीक है। फ्रिक्शन का फॉर्मूला ऐसा होता है म्यू एन, ठीक है, वो तो काइनेटिक फ्रिक्शन का होता है, लेकिन आप तीन टाइप्स ऑफ फ्रिक्शन पढ़ेंगे, ठीक है, वो बात की बात है। तो इतना आपको समझ में आ रहा है फ्रिक्शन आ गया, तो इसको कॉपी करो, उसके बाद हम अगले पॉइंट्स पे पढ़ते हैं, ठीक है, कॉपी कर लो। तो चलो फ्रेंड्स, अब हम पढ़ते हैं टाइप्स ऑफ फ्रिक्शन के बारे में, ठीक है। Types of friction, four types में मेनली फ्रिक्शन होते हैं, ठीक है। कौन कौन से? Static friction, limiting friction, kinetic friction, rolling friction, okay. चलो, स्टैटिक फ्रिक्शन होता है, इसमें नो रिलेटिव मोशन, उसमें रिलेटिव मोशन होता ही नहीं है असल में, ठीक है। स्टैटिक फ्रिक्शन, स्टैटिक मतलब क्या होता है? रुका हुआ, उसमें रिलेटिव मोशन है ही नहीं। और दूसरा लिमिटिंग फ्रिक्शन और काइनेटिक और रोलिंग। चलो बात करते हैं लिमिटिंग फ्रिक्शन के बारे में। लिमिटिंग फ्रिक्शन क्या होता है? Relative motion is about to start, मतलब रिलेटिव मोशन जो होता है वो स्टार्ट होने के लिए तैयार रहता है, मतलब relative motion is about to start, ठीक है। Relative motion is about to start. Kinetic friction क्या होता है? Relative motion is begin. Kinetic limiting मतलब क्या? लिमिट है, वो रिलेटिव मोशन स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। काइनेटिक मतलब रिलेटिव मोशन बिगिन हो गया, लैंग्वेज से पता चल रहा है, ठीक है। रोलिंग मतलब, रोलिंग मतलब स्टडी इन रोटेशन, मतलब मतलब रोलिंग एक रोटेशन उसका अलग ही चैप्टर है, इसमें हम उसको डिस्कस करेंगे। ये थोड़ा टफ टाइप का फ्रिक्शन है, टफ बोल सकते हो, आपको अभी समझ में नहीं आएगा, ठीक है, आप उतना लेवल कभी पहुँचे नहीं हो, ठीक है। तो ये बाद में बात रोटेशन चैप्टर बात करेंगे, अभी उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो इतना आपको पता चल गया। और एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, for us friction is independent of area of contact, मतलब एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट फ्रिक्शन क्या होता है, इंडिपेंडेंट होता है हमारे लिए, ठीक है, हमारे नॉलेज के मुताबिक हम बहुत बात कर रहे हैं, ठीक है। कॉपी करो, अब हम चलते हैं फॉर्मूलेज के बारे में, ठीक है। सी ए स्टैटिक फ्रिक्शन का फॉर्मूला, काइनेटिक का फॉर्मूला, ठीक है, कॉपी कर लो।
तो चलो फ्रेंड्स हम आते हैं फॉर्मूलाज और एक क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। थ्योरी का क्वेश्चन है, ज़्यादा हार्ड नहीं है। चलो पहले फॉर्मूला देखते हैं। ये स्टैटिक फ्रिक्शन का फॉर्मूला क्या होता है? Static friction is less than equal to mu S N. Mu S मतलब क्या होता है? हाँ, म्यू एस जो है हमारा कोफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन, मतलब एक कांस्टेंट है या कोफिशिएंट बोलते हैं इसको, समझ में आ रहा है। तो एफ एस, एफ एस मतलब स्टैटिक फ्रिक्शन का वैल्यू क्या आ गया? लेस देन और इक्वल टू म्यू एस एन, ठीक है। इसको एक्चुअल वैल्यू नहीं आता है। और एफ एस जो मैक्सिमम रहेगा उसका बराबर क्या आता है? म्यू एस एन, ठीक है। ये मैक्सिमम का बात है, ये स्टैटिक फ्रिक्शन का वैल्यू है। और the maximum value of static friction is limiting friction. समझ में आ गया? खेल तो यहाँ शुरू हुआ है, मतलब जो मैक्सिमम वैल्यू होता है स्टैटिक फ्रिक्शन का उसी को हम लिमिटिंग फ्रिक्शन बोलते हैं, ठीक है। आ रहा बात समझ में? तो, तो लिमिटिंग फ्रिक्शन का वही वैल्यू आएगा, मैक्सिमम ये है तो लिमिटिंग का भी यही आएगा mu N. Okay, mu S N बोलो या म्यू एन बोलो, म्यू तो म्यू ही रहेगा। इसको हम क्या बोलते हैं? म्यू पढ़ते हैं। क्या बोलते हैं? म्यू। लिख लेना म्यू, ओके, म्यू इसको बोलते हैं। कुछ लाइंस पढ़ते हैं। Static friction acts when there is no relative motion, पता है, ठीक है। It is a self adjusting force, मतलब ये सेल्फ एडजस्टिंग है स्टैटिक फ्रिक्शन, ठीक है। ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बाद में जाके मैं समझ में आएगा, ठीक है। फिर आप अभी नोट कर लेना। और यस देखो स्टैटिक फ्रिक्शन का वैल्यू कहाँ से कहाँ तक रहता है? जीरो से ग्रेटर देन और इक्वल टू एंड म्यू एस एन से लेस देन और इक्वल टू, ठीक है। बात समझ में आई? चलो ऊपर वाले समझ में आ गया, static friction value less than और इक्वल टू म्यू एस एन या म्यू एन बोलो, ओके, बात बराबर है। चलो अब एक क्वेश्चन करते हैं। क्या है? एक ब्लॉक है, सिस्टम है, लैंड पे फोर्स एफ लगा है इस इस डायरेक्शन में, राइट डायरेक्शन में। म्यू आपको कितना दिया है? जीरो पॉइंट टू, ठीक है, म्यू एस जीरो पॉइंट टू। तो आपको निकालना क्या है? फोर्स का वैल्यू दिया चार वैल्यू यहाँ पर, इसका फोर्स का वैल्यू, आपको इस फोर्स के वैल्यू में फ्रिक्शन और एक्सेलरेशन निकालना है। बात समझ में आई? तो इस क्वेश्चन में आपको पहले नहीं बनाना, मैं बता बताऊँ। इस क्वेश्चन का पहला स्टेप जो होता है वो होता है आपको एफ एक्स मैक्स निकालना है, ठीक है, मतलब लिमिटिंग फ्रिक्शन निकालना। कितना एफ एक्स मैक्स तो होता है म्यू एन फॉर्मूला होता है ना, म्यू एन, तो म्यू है जीरो पॉइंट टू, नॉर्मल कितना आ जाएगा फिफ्टी, फिफ्टीन आएगा, तो आपका आ जाएगा टेन, टेन न्यूटन आपका क्या है एफ एस मैक्स है। चलो बात, पाँच न्यूटन फोर्स लगाई। मैं आपको एक बात बता चुका हूँ, क्या फ्रिक्शन क्या रहता है, कोई ब्लॉक को, मतलब दो ब्लॉक को या दो बॉडीज़ को एक साथ रखने का कोशिश करता है, ये नहीं कि रोक देता है, ठीक है, दोनों को प्यार से एक साथ रखने की कोशिश करता है। बात हमेशा याद रखना, मतलब पाँच न्यूटन इधर फोर्स लग रहा है तो हमेशा फ्रिक्शन इधर ही लगेगा, अपोजिट डायरेक्शन ऑफ फोर्स। तो फ्रिक्शन कितना लगे कि ब्लॉक वहीं रुका चाहे रुकी रह जाए, मतलब वहीं रुका रह जाए और इस लैंड के साथ क्या रहे, रुका रह जाए, ठीक है। फ्रिक्शन क्या जाता है कि कोई भी ब्लॉक या बॉडी वहीं रुका रह जाए, दो ब्लॉक, दो बॉडी है ना, एक लैंड और ये, दोनों साथ ही में रुका रह जाए, ठीक है। चलो तो फ्रिक्शन क्या चाहेगा, वो भी पाँच ही न्यूटन का फोर्स लगाना चाहेगा कि पाँच पाँच बैलेंस हो जाए, वो रुका रह जाए, चाहेगा ना, तो इसका वैल्यू भी आएगा पाँच।
ठीक है, ये तो मैक्सिमम है, ठीक है, इसका वैल्यू मत जाना। तो ये पाँच पाँच आ गया तो ये ज़ीरो रहेगा। अब नौ न्यूटन, तो ये नो लगाएगा तो इसको रोक, रोकने के लिए भी नो लगाएगा, ओके, तो फिर ये ज़ीरो हो जाएगा। अब दस, ये दस लगा रहा है तो दस से तो मेरे पास है वैल्यू अभी तक, मैक्सिमम लगा सकते हैं हम, तो यहाँ दस हम भी लगाएँगे तो एक्सेलरेशन फिर ज़ीरो हो जाएगा। अब खेल शुरू हुआ क्या, अब पंद्रह न्यूटन का भाई साहब ये ने फोर्स लगा दिया, ये किसका लगा दिया, पंद्रह न्यूटन का फोर्स लगा दिया। अब तो क्या लगाएगा, तुम्हारे पास तो लिमिट कहाँ तक था, दस ही न्यूटन था तुम्हारे पास ताकत था, एनर्जी तो दस ही न्यूटन था फ्रिक्शन के पास, दस न्यूटन ज़्यादा लगा ही नहीं सकता क्योंकि मैक्सिमम तो यही है। अब क्या करे फ्रिक्शन, अब क्या करेगा, ये बॉडी मूव करना शुरू हो जाएगा, फ्रिक्शन अब खेल खत्म, ठीक है, अब फ्रिक्शन को कुछ भी करके उसको रोक नहीं सकता है, ठीक है। तो फ्रिक्शन तो लगेगा दस ही न्यूटन, ठीक है, क्योंकि वो उसका मैक्सिमम वैल्यू लगाने की कोशिश करेगा लेकिन रुकेगा नहीं। तो एक्सेलरेशन बताओ कितना आएगा, एक्सेलरेशन कैसे निकालते हैं, F equals to M A होता है ना, एफ डी, एफ इधर पंद्रह, फ्रिक्शन लग रहा है दस, तो हो जाएगा पंद्रह माइनस दस इक्वल्स टू एम, मास कितना है फाइव, और ए, तो ए का जो वैल्यू आया वो कितना आएगा, one metre per second square. आखिरकार हमारे एक्सेलरेशन का वैल्यू आया वन, ठीक है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। चलो बात समझ में आई। तो मैं ऐसे कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करता हूँ, बहुत ईजी क्वेश्चन था, ये आपको लग रहा है टफ, शुरू में आपको टफ लगेगा लेकिन आपको ये थ्योरी वाले क्वेश्चन था। ओके, कॉपी करो और हम क्वेश्चन करते हैं, ठीक है, नोट कर लो। तो चलो फ्रेंड्स और एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। पहले आपको एक सेकंड, एक मिनट का टाइम, टाइम है, तो इसको सॉल्व कर लो, ठीक है। चलो ट्राई करो, हो गया। पहला स्टेप क्या था हमारा, एफ वी डी बना ले। ओके, एफ वी डी बनाना आता है, नहीं आता देख लेना मेरे वीडियो लेक्चर में एन एल एम के फर्स्ट या सेकंड लेक्चर में, ठीक है। चलो ऊपर लगेगा आपका फिफ्टी नॉर्मल, नीचे फिफ्टी छोड़ो, फिफ्टी, ये कितना रहेगा, फोर्टी रहेगा, ऊपर में रहेगा थर्टी, इसका कंपोनेंट करें और बताओ फ्रिक्शन वैल्यू, चलो आगे इतना, चलो तो नॉर्मल का वैल्यू कितना आया, नॉर्मल का कितना वैल्यू आया, देखो देखो ये तो नॉर्मल है, नीचे लगेगा आपका फिफ्टी, ठीक है। बताओ नॉर्मल कितना वैल्यू, तो normal plus thirty equals to fifty आया, तो नॉर्मल का जो वैल्यू आया वो कितना आया, ट्वेंटी न्यूटन आपका आंसर, ठीक है। नॉर्मल का है लेकिन पूछा velocity and displacement in after five second. Okay चलो अब हम पहले कैलकुलेट करते हैं एफ एस मैक्स, फिर फ्रिक्शन कैलकुलेट करते हैं, कितना है, mu into N zero point five four into twenty, zero point four into twenty कितना आ जाएगा, एट न्यूटन आपका एफ एस मैक्स आया, मतलब लिमिटिंग फ्रिक्शन आया, ठीक है। अब लिमिटिंग फ्रिक्शन आ गया, एफ डी और बना ले अच्छा से, फोर्टी इधर लग रहा है, और इधर कितना लगेगा? एट न्यूटन इधर लगेगा, क्योंकि टोटल लगा देगा ना, इससे तो कमी है तो एफ़ एक्स मैक्स लगा दे, ठीक है। और बता, और कुछ लग रहा है? नॉर्मल नॉर्मल खोलो, छोड़ो, ठीक है, फोर्टी इधर, तो एक्सेलरेशन किधर होगा? इधर ही होगा। तो बताओ ये कितना आएगा आपका इक्वेशन क्या आएगा? Forty minus eight equals to five A आएगा, तो कितना आया? थर्टी टू, तो ए का वैल्यू कितना आया? Six point four metre per second square, यही ना आएगा। चेक कर लो अपना आंसर पहले, यही आएगा। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं और? Thirty two upon five metre per second square. ये आपका आ गया एक्सेलरेशन, ठीक है। ये आपका क्या है? एक्सेलरेशन। आपको निकालना है डिस्प्लेसमेंट एंड वेलोसिटी। एक्सेलरेशन आया, डिस्प्लेसमेंट निकाल। इक्वेशन कौन सा लगाएगा? हाँ, बच्चों वाला इक्वेशन, थर्ड लॉ वाला, S equals to U T plus half A T square. ये एस आ गया, यह एस डिस्प्लेसमेंट तो याद है ना, इनिशियल वेलोसिटी दिया है, दिया है नहीं है, जीरो, तो आ जाएगा आपका half of thirty two upon five into T. T कितना दिया था? फाइव सेकेंड में निकालना है, तो फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव, तो आपका आ जाएगा डिस्प्लेसमेंट एट्टी मीटर। डिस्प्लेसमेंट तो आ गया, पहला क्वेश्चन सॉल्व। दूसरा क्या है? वेलोसिटी। वेलोसिटी फॉर्मूला लगा दे, वी बराबर किसी टाइम में निकालना है, टी टाइम में, तो v equals to U plus A T. तो वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी फिर zero, acceleration thirty two upon five, five second में निकालना है, फाइव से फाइव कटेगा तो आपका वेलोसिटी आ जाएगा thirty two metre per second. आया समझ में? तो मैं सॉल्व करते इस क्वेश्चन को, आया समझ में? तो कॉपी करो और हम ऐसे ही तरह से क्वेश्चन में बढ़ते हैं, ठीक है। इसी तरह से क्वेश्चन आपको गिवन करते हैं, ओके, कॉपी कर लो। तो चलो फ्रेंड्स एक और क्वेश्चन करते हैं, लास्ट क्वेश्चन लिमिटिंग, ये लिमिटिंग फ्रिक्शन का, ठीक है, ट्राई करो, हो गया। चलो कंपोनेंट बता, fifty cos fifty three, thirty ऊपर फोर्टी, ये पच्चीस है, तो ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट बताता, हॉरिजॉन्टल वाला कितना आएगा? Twenty five cos thirty seven. बता एंगल गलती है सही है, बता एंगल कहाँ से होता है, टेल टू टेल और हेड टू हेड? आप मुझे ये बता दो सिर्फ, ये गलत एंगल, ठीक है, ये यहाँ पर हेड कौन साइड है, तो इसको पहले इरेज करो, ठीक है। आपको क्वेश्चन में यही गड़बड़ कर देगा, ठीक है। यहाँ आपको एंगल दिया था, लेकिन हम इमेजिन करेंगे क्या, मुझे नीचे से दिया है, मतलब यहीं से कोई खींच रहा होगा ना। म्यू घटा लो, म्यू आप यहाँ लिख लो ज़ीरो पॉइंट फोर, ऐसे लिख रहा है आपको कितना, कितना न्यूटन था मुझे याद नहीं, कितना न्यूटन था। ये आपका एंगल है थर्टी सेवन, कितना था क्वेश्चन, कितना था? ट्वेंटी न्यूटन। चलो बता, ट्वेंटी को कॉस थर्टी सेवन कितना हो जाएगा?
सिक्सटीन और ये क्या आ जाएगा? ट्वेल्व आएगा आएगा। चलो अब बना एफ पहले एफ बना लो क्योंकि कॉम्प्लेक्स दिख रहा है, ठीक है। ऊपर यहाँ नॉर्मल भी लग रहा होगा, नीचे एम जी लग रहा होगा हंड्रेड, ठीक है। चलो ऊपर लगा आपका नॉर्मल, और क्या लगा? फोर्टी भी साथ में लगा ना, साथ में भी लगा फोर्टी, और कुछ लगा नहीं। इधर लग रहा था आपका थर्टी, नीचे लगा आपका ट्वेल्व और हंड्रेड, ठीक है। फिर हंड्रेड और लगा ट्वेल्व, थर्टी और यहाँ साथ में सिक्सटीन भी लग रहा है, और कुछ लग रहा है, हाँ फ्रिक्शन, फ्रिक्शन लगेगा आपका इधर। फ्रिक्शन का भी डायरेक्शन नहीं पता है क्योंकि तो दो, दो फोर्स है, ठीक है। आपको पहले इतना पता चल गया, पता चला। लेकिन फ्रिक्शन का डायरेक्शन तो इधर ही होगा क्योंकि हॉरिजॉन्टल मोशन के डायरेक्शन का अपोजिट होता है फ्रिक्शन का डायरेक्शन, ठीक है, पता आपको होना चाहिए। तो friction M F S max निकालो पहले, फ्रिक्शन का वैल्यू कितना आएगा, म्यू एन, म्यू कितना है zero point four into N, N कितना आ जाएगा, पहले एन निकाल ले, एन आपका आ जाएगा N plus forty equals to hundred and twelve. तो एन का वैल्यू क्या आ रहा है, यहाँ से कैलकुलेट करो तो बताओ क्या आ रहा है एन का वैल्यू। हंड्रेड ट्वेल्व का हंड्रेड फिफ्टीन आ रहा है, फिफ्टीन आ जाएगा, देख लो, देख लो एक बार चेक कर लो, ट्वेल्व ना आ रहा है, हंड्रेड ट्वेल्व, तो हंड्रेड ट्वेल्व में फोर्टी माइनस कर, यहाँ फोर्टी माइनस होगा कितना आएगा, सेवेंटी टू आ जाएगा। चलो नॉर्मल का तो आ गया सेवेंटी टू न्यूटन आंसर। अब म्यू एन यहाँ लगा तो सेवेंटी टू लगा दो, तो आपका आ जाएगा कितना आएगा, twenty eight point eight newton आपका नॉर्मल आ जाएगा, ये फ्रिक्शन आ जाएगा एफ एस मैक्स। अब क्या करोगे, we equals to बराबर ए टी बराबर फॉर्मूला लगा और आंसर पाओ। ट्राई करो, वी बराबर you plus A T, try करो। आगे फ्रेंड्स आगे क्या होगा, चलो पहले एक्सेलरेशन कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो एफ एस मैक्स आया आपका twenty eight point eight newton इधर, एक्सेलरेशन किधर होगा, इधर ही होगा क्योंकि कम है ये, यहाँ तो फोर्टी सिक्स है। अब बताइए इक्वेशन लेता तो क्या होगा, पहले forty six minus twenty eight point eight बराबर कितना एम है, टेन ही आएगा, आएगा। एक्सेलरेशन यहाँ से कैलकुलेट कर लो, फोर्टी सिक्स में twenty eight point eight minus करो, यहाँ से एक्सेलरेशन आ जाएगा। यहाँ से जो एक्सेलरेशन आएगा उसको इस वैल्यू में पुट करके आप वैल्यू पा सकते हैं, ये तो you zero हो जाएगा तब तो पा सकते हो। टी को टी थ्री सेकंड दिया है, इतना तो आप कर सकते हो कि नहीं कर सकते हैं। चलो तो ये तो आपको बहुत आसान क्वेश्चन था, लेकिन कुछ वैल्यू थोड़ा गड़बड़ हो गई थी, पॉइंट में आ गया था आंसर, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी वैल्यू दे आपको क्वेश्चन में, आपको तो आंसर आने से मतलब है, ठीक है। चलो हमारा लेविटिक फ्रिक्शन स्टैटिक फ्रिक्शन खत्म हुआ, पूरा खत्म नहीं बोल सकते हम, मतलब हमारा थ्योरी पार्ट खत्म हुआ है, ठीक है। चलो अब हम पढ़ने वाले हैं काइनेटिक फ्रिक्शन, तो पहले इसको कॉपी करो फिर हम आगे बढ़ते हैं।
तो चलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो लेक्चर थोड़ा लेंदी हो रहा था, उन हो गया, ठीक है, तो कोई बात नहीं। हम अगले लेक्चर में बात करें काइनेटिक फ्रिक्शन का, ठीक है। लिमिटिंग फ्रिक्शन बहुत सारी चीज़ पढ़ ली है, क्या पढ़े, लिमिटिंग, स्टैटिक फ्रिक्शन के इंट्रोडक्शन पढ़ लिए, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें कॉम्प्लेक्स हो जाएगा अगर मैं काइनेटिक पढ़ा दूंगा, ठीक है। तो आ, आज के इतना ही रहने दो, लेकिन काइनेटिक फ्रिक्शन मैं आपको खाली फॉर्मूला बता देता हूँ क्या होगा उसका। सेम फॉर्मूला होता है, क्या होता है, म्यू स्टैटिक फ्रिक्शन क्या था, म्यू एस एन, इसका हो जाएगा म्यू के एन। कोफिशिएंट किसका है, काइनेटिक फ्रिक्शन का, और स्टैटिक का कोफिशिएंट, ये काइनेटिक का कोफिशिएंट, ठीक है, सेम को फॉर्मूला सेम बात, लेकिन वो तो लिमिटिंग का फॉर्मूला, स्टैटिक का फॉर्मूला बता, तो वो रिकॉल कर लो। स्टैटिक का formula less than equal to mu S N, और किसके कहाँ से कहाँ तक, जीरो से, ठीक है। और जो हमारा लिमिटिंग का फॉर्मूला वो क्या था, म्यू एस एन या म्यू एन बोल सकते हो। चलो ये आपको तीनों फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है। थ्री स्टार बना दिया हूँ आया समझ में। और काइनेटिक फ्रिक्शन जानते ही हो, ये यहाँ पर, यहाँ से हमारा रिलेटिव मोशन शुरू हो जाएगा, ठीक है। अब हम रिलेटिव मोशन के साथ साथ फ्रिक्शन की बात करेंगे। कार मूव कर रहा होगा तब हम फ्रिक्शन की बात करेंगे। अब हमारा ब्लॉक स्टॉप था, अब ब्लॉक मूव भी करेगा उसके बाद हमको फ्रिक्शन निकालना पड़ेगा, ठीक है। बहुत इंटरेस्टिंग होगा वाला लेक्चर, ठीक है। तो बा-, आज के लिए इतना ही, पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट।